हाय फ्रेंड्स, यूट्यूब पे आपका स्वागत है। दोस्तों मैं हूँ अनिल बागुल। तो दोस्तों यहाँ मैं आपके लिए Overheating, जहाँ नए नए ऑटो ड्राइवर भाई जो ड्राइवर ऑटो चलाते हैं उनके लिए, तो दोस्तों बहुत से ऑटो ड्राइवर जहाँ नए नए ऑटो सीखते हैं उनका एक मैसेज है जो उनका ऑटो बहुत ओवरहीट होता है, तो उसका कारण है और उससे कैसे बचा जाए इसके ऊपर आज का वीडियो। तो फटाफट टू Stroke हो या फोर Stroke कोई भी ऑटो ड्राइवर भाई हो, ये वीडियो उनके लिए ज़रूर शेयर करना और उनके तक ज़रूर पहुँचाना। तो आगे चलते हैं और कुछ चीज़ों को फॉलो करो और उसके बाद Auto Rickshaw में आपकी जो Overheating का प्रॉब्लम कम हुआ या नहीं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों यहाँ आप जहाँ में मेरे दोस्त लोग जहाँ ऑटो भाई नए नए सीखे उनके लिए ये, तो दोस्तों चलो और आगे की शुरुआत। सबसे पहले तो सबसे पहले एक आदत लगा लो दोस्तों, जहाँ आप सुबह ऑटो निकालते तो किक पे स्टार्ट करने की ज़रूर कोशिश करें, वहाँ टू Stroke और फोर Stroke. तो दोस्तों इससे अच्छी हैबिट बनती है और स्टार्ट होने में अच्छी, तो यहाँ आपकी बैटरी भी लॉन्ग लाइफ चले और आपको स्टार्टिंग में कोई ट्रबल ना दे। उसके बाद आता है दोस्तों आपका जो एलपीजी और सीएनजी ऑटो होता है वो सुबह पेट्रोल पे चलाना ज़रूरी होता है। तो आपको यह स्टिकर दिख रहा है, तो ये भी चीज़ आपको एक से डेढ़ किलोमीटर दो किलोमीटर तक चलाना चाहिए, जहाँ आपका पेट्रोल यूज़ होना चाहिए और पेट्रोल पे चला लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये छोटी मोटी चीज़ें आपको ध्यान नहीं देते और आगे चल के आपका Overheating हो सकती है। और दोस्तों जहाँ आप सुबह ऑटो चलाते हैं तो उसको एक या दो मिनट तक जगह पे ही गाड़ी अच्छे से इंजन गर्म करने से ऑयल होता है, क्रैंक पिस्टन clutch Plate हर जगह उसका ऑयल जाना चाहिए। जो ट्वेंटी डब्ल्यू फिफ्टी ऑयल डालते हो तो ये ध्यान रखना चाहिए। अभी टू Stroke हो या फोर Stroke, बहुत से ऑटो ड्राइवर ये चीज़ों पे ध्यान देते नहीं और ऑटो सुबह स्टार्ट करके जल्दी से निकल जाते हैं और धंधा करते पैसा कमाने लगते, पर ये बहुत ही गलत जो हैबिट है आप इसे चेंज कर लेना चाहिए। तो दोस्तों ये भी एक इंजन गर्म होने का सबसे शुरुआती स्टेज होता है, यहाँ आप ध्यान देते नहीं और आप ये गलतियाँ कर बैठते हैं। और दोस्तों बहुत से ऑटो ऐसे भी होते हैं आपका ऑटो कभी ही धोते नहीं या सर्विसिंग करते नहीं, सालों साल महीनों, उससे भी एक इंजन पे जो धूल मिट्टी होती है वो अच्छे से साफ नहीं होती है। आपके टायर बेरिंग जहाँ भी हो मट्टी से वो गाड़ी अच्छे से चल नहीं पाते। उसके बाद आते हैं इंजन ऑयल की तरफ। यहाँ भी आपका टू Stroke फोर Stroke जो भी हो, यहाँ इंजन ऑयल ख़राब हो तो उसे जल्दी चेंज कर लेना चाहिए, या फिर उसमें ऑयल का ग्रेड देख लेना है ट्वेंटी डब्ल्यू फिफ्टी या कौन सा वो भी देख लेना है। उसके बाद आपका इंजन ऑयल कम हो तो उसे टॉप अप भी कर लेना है। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। आगे चलते हैं ग्रीसिंग। यहाँ आपके तीनों व्हील की ग्रीसिंग करना है और उसके बाद ये है नेपल ग्रीसिंग, तो ये भी आपको टाइम टू टाइम कर लेना है, जिसके कारण अच्छे गाड़ी भाग पाती है, पिकअप लेती है और व्हील फ्री होते हैं। तो दोस्तों ये भी आपको तीनों व्हील को टाइम टू टाइम वक्त से रहते कर लेना है।
तो दोस्तों ये हो गया आपको इंजन गर्म होने की, तो और भी है आगे लास्ट तक बने रहना है। और दोस्तों आए हो चैनल पर सब्सक्राइब करना और भाई का नाम भी जान लीजिए, मैं हूँ अनिल बागुल। यहाँ मेरा जो चैनल है वो Auto Rickshaw Gyan, ये आपके लिए Auto Rickshaw के बारे में रहता है। यहाँ आगे आते हैं 4 Stroke का इंजन है। तो दोस्तों इसमें ऑयल की कमी होने से ये clutch Plate है, प्रेशर प्लेट ख़राब हो जाती है और गाड़ी गर्म। तो दोस्तों यहाँ Auto Rickshaw Gyan में आए हो तो कमेंट लाइक करना तो बनता है और आपको सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन भी दबानी है, जिससे आने वाली हर वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों दूसरा है क्लच। यह आपको 2 Stroke 4 Stroke जो भी हो आपका क्लच अच्छे से देख लेना है, जिससे क्लच अच्छे वर्क करे, गियर अच्छे से गिरे, क्योंकि बहुत से ऑटो ड्राइवर क्लच दबा के चलाते हैं, उसके कारण आपका 2 Stroke हो 4 Stroke या clutch Plate प्रेशर प्लेट ख़राब हो जाती है और उससे भी इंजन गर्म होता है, रेस होता है। तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान देना है। तो क्लच जो Settings है उसे भी टाइम टू टाइम कर लेना चाहिए। तो यह दोस्तों आपको इसकी सेटिंग करना तो वो भी मिल जाएंगी। आगे चलते हैं, यह है आपकी गाड़ी का स्पीड। तो दोस्तों यहाँ आपका Speedometer अच्छे से चलता हो तो ठीक है, कोई बात नहीं, पर दोस्तों अंदाजे से चलाते हैं तो दोस्तों यहाँ ध्यान देना आपका जो गाड़ी का स्पीड होता है वो 60-65 के अंदर होना चाहिए। हर एक जगह जो टेम्परेचर अलग-अलग होता है, 35 से 40 तक आपका टेम्परेचर हो गाड़ी का हो या जहाँ आपके इलाके जहाँ Auto Rickshaw चलाते तो गर्मी के कारण इंजन बहुत गर्म होता है, हीट होता है। और दोस्तों यहाँ उसका जो Air filter है यहाँ भी उसको क्लीन करना है और हो सके तो नया भी डाल सकते हैं, इसकी भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी। तो दोस्तों बहुत से नया गाड़ी में ECU जो सिस्टम होता है, कंट्रोल यूनिट सिस्टम, वह भी चेक कर लेना है और उसे भी अपडेट कर लेना है। तो ये B S six, B S four गाड़ियों में है दोस्तों। उसके बाद आते हैं Carburetor. Carburetor को भी एयर कूलर की तरह से हवा आती है Air filter की, तो वो भी उसे देख लेना है। Carburetor की सेटिंग भी कम ज़्यादा कर लेनी है, जहाँ 2 Stroke हो या 4 Stroke, उसकी जो रेस होता है RPM उसे कम कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ बहुत से C N G L P G गाड़ियों का जो मल्टी वाल होता है वहाँ भी कुछ प्रॉब्लम होती है, जहाँ ऑयल आता है या फिर उसे क्लीन नहीं कर पाते, उसके कारण भी जो गैस अच्छे से सप्लाई नहीं हो पाती और इंजन गर्म होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और आगे चलते हैं, बहुत से ऑटो ड्राइवर अभी भी पुराना जो पैनल होता है वैसे कि वैसे, तो अभी फ़िलहाल अभी नए ऑटो का जो पैनल है जैसे जाली है जहाँ बैक पैनल देख सकते हैं दोस्तों ऑटो में आप, तो ये भी चेंज कर लेना। जब आपके पास हो तो कोई बात नहीं, नहीं हो तो इस तरह चेंज कर लेना, जिससे इंजन की जो गर्म हवा बाहर निकल जाने के लिए उसके और ठंडा होने का चांसेस बढ़ जाते हैं। यह है Auto Rickshaw के बारे में मैं वीडियो डालते रहता हूँ, आपको पसंद आती है तो लाइक तो करते हैं और आपको दोस्तों में शेयर भी करना है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ ऑटो चलाते, यहाँ ब्रेक पे पैर रख के चलाते, तो ये भी चीज़ आपको बदल लेनी, ये गलती आप ना करें, उसके वजह से होता है इंजन गर्म और दोस्तों आपका एवरेज माइलेज पूरी तरह बर्बाद ख़राब होता है। तो दोस्तों ये है ब्रेक लाइनर। जैसे आप ब्रेक पे पैर रखते हैं तो आगे आपके जो लाइनर होते हैं ब्रेक के आगे या पीछे जो जहाँ आपके लाइनर है तो वो है ड्रम को अच्छे से पकड़ होते हैं। तो दोस्तों यहाँ आप हल्का पैर भी रखते हैं तो ये सिस्टम भी देख लेना है। तो व्हील आपका फ्री है या नहीं, या फिर ब्रेक ज़्यादा ही जाम हो तो भी आपका इंजन गर्म यानी ओवरहीट हो सकता है। और दोस्तों आगे चलते हैं, ये है आपके तीनों टायर में हवा, जो उसका पी एस I आपके हिसाब से 40 से 50 के आसपास रख सकते हैं। ये कम होने के कारण भी आपका इंजन अच्छे से भाग नहीं पाता है और इंजन ओवरहीट होने के संभावना बढ़ जाती है। और टू Stroke गाड़ियों में एक प्रॉब्लम ऐसा है, ब्लॉक क्यों भरता है, उसके बाद साइलेंसर है, ये टू Stroke गाड़ी का प्रॉब्लम है। तो यह भी आपको उसको क्लीन साल में एक बार या छः महीने में एक बार क्लीन कर लेना है, उससे भी आपका इंजन गर्म होता है, स्विच मारता है। ये टू Stroke गाड़ी में ये इंजन ऑयल, पेट्रोल ऑयल कम हो जाए तो भी गाड़ी इंजन जो स्विच मारता है, ये चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं टू Stroke में। तो दोस्तों यहाँ हो गया टू Stroke. आगे चलते तो भी स्टार्टिंग में ट्रबल हो, गर्म होके बंद हो, तो आप सीढ़ी कॉइल, पिकअप कॉइल यहाँ भी चेक कर लेना। अभी देख सकते हैं अलग अलग कंपनी के अलग अलग जो सीढ़ी के नंबर होते हैं, टू Stroke फोर Stroke, तो इस तरह उसको भी चेक कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ मेरा वीडियो आपको किस तरह लगता है और पसंद आता है तो ज़रूर कमेंट करना। मैं अनिल बागुल Auto Rickshaw Gyan में आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाता हूँ। तो दोस्तों ये है आपकी छोटी मोटी गलती, इससे आप Overheating हो सकता है। तो आप Overheating कम हुआ तो मुझे ज़रूर मैसेज करना है, कमेंट करना है क्या इसमें कोई सुधार हुआ है या नहीं। तो दोस्तों ये आपको शेयर करना है आपके दोस्तों में जो है ऑटो रिक्शा ड्राइवर भाई, जिस तरह शेयर करेंगे और मुझे भी अच्छा लगा, लाइक और कमेंट शेयर करते रहना है। ऐसे ही वीडियो बनाते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले। मैं हूँ अनिल बागुल।